हेलो फ्रेंड्स, मैं शिखा सिंह स्वागत करती हूँ UPSC Drishti Vision IAS. Friends, आज मैं इस वीडियो में बताऊंगी कि यूपीएससी सीएसई की तैयारी करने वाले स्टूडेंट को कितने घंटे पढ़ने चाहिए और उसके TIME TABLE को कैसे डिवाइड करें। इससे पहले चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन हिट करें। फ्रेंड्स, यूपीएससी सीएसई के जो स्टूडेंट होते हैं वो कंफ्यूज होते हैं कि कितने घंटे पढ़ने चाहिए, किस समय पढ़ने चाहिए। और सबसे इंटरेस्टिंग बात तो ये है कि स्टूडेंट यहाँ तक पूछते हैं कि कितने घंटे सोने चाहिए, और कंफ्यूज इसलिए भी होते हैं कि पहले से ही अफवाहें हम सुनते रहते हैं कि ये एग्जाम बहुत बड़ा होता है, बहुत कठिन होता है, लाखों लोग बैठते हैं जिसमें से एक आध हजार का सिलेक्शन होता है। तो ऐसे में स्वाभाविक रूप से सवाल उठता है बहुत मेहनत करनी पड़ती होगी। ये तो सच ही है कि बहुत मेहनत करनी पड़ती है, लेकिन जब भी मेहनत की बात आती है तो उसे सीधा सीधा घंटों से जोड़ लिया जाता है, यानी जितने ज्यादा घंटे हम पढ़ते हैं उतने ज्यादा मेहनत हम कर रहे हैं, ये बात सिद्ध होगी। जबकि सच ये है जबकि सच ये है मित्रों कि पूरी सच्चाई इसमें नहीं है। पूरी सच्चाई इस रूप में कह रही हूँ कि ये कोई पायलट बनने का प्रशिक्षण नहीं है कि हम ये कोई पायलट बनने का प्रशिक्षण नहीं है कि आपने कितने घंटे प्लेन उड़ाया और इससे अपना मूल्यांकन, आपका मूल्यांकन होगा कि आप कितने दक्ष पायलट हैं। इस तरह का कुछ नहीं है। देखिए, यूपीएससी का अपना सिलेबस है, उसके अनसॉल्व पेपर हैं, सिलेबस के दायरे में ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अनसॉल्व पेपर भी एक पैटर्न है, उसी पैटर्न पर सवाल पूछे जाते हैं, तो हमें बस इसको फॉलो करने हैं। इसलिए घंटों से इसका मूल्यांकन नहीं करना चाहिए, जो मुझे लगता है। लेकिन फिर भी अगर आप लोगों के मन में ये जिज्ञासा है तो मैं ये नहीं कहूँगी कि ये बिल्कुल गलत है। फ्रेंड, आप लोगों में, आप लोगों ने ग्रेजुएशन किए हैं और ग्रेजुएशन करने में तीन साल लगे। अगर आप कॉलेज जा रहे हैं तो मान के चलते हैं कि साल भर में दो सौ दिन की क्लास चले, तीन साल तक आप गए, यानी छह सौ दिन आपने पढ़ाई की, छह सौ डेज। अगर आप डेली चार आवर क्लास अटेंड की तो छह सौ को आप चार से मल्टीप्लाई कर दे तो इसका मतलब है चौबीस सौ घंटा आपने कॉलेज में पढ़ाई की। लेकिन बात यही ख़त्म नहीं हुई है। आप घर आए, घर में भी अगर एवरेज मान लेते हैं कि आपने दो घंटे पढ़ाई की, 600 दिन घर में तो 12 घंटा ये भी होते हैं। 24 घंटा कॉलेज में, 600 घंटे घर पर, परीक्षा में समय दो आवर बढ़ ही जाते हैं, तो एवरेज हम निकाल लें तो टोटल 3600 घंटे की पढ़ाई करके ग्रेजुएशन की डिग्री ली। मोटे तौर पर इसे मान लेते हैं टोटल 4000 घंटे मान लेते हैं। 4000 घंटे में आपको ग्रेजुएशन की डिग्री मिली है। कितना कठिन था, कितना मुश्किल था, खुद अनुमान लगाइए। आपके लिए खुशी की बात यह है कि आपको IAS का प्रिपरेशन के लिए आपको नौकरी देगी, इतनी बड़ी नौकरी देगी, इससे हार्डली आधे वक्त की ज़रूरत, मैक्सिमम 2000 घंटे। लेकिन मैं इस जिस 2000 घंटे की बात कर रही हूँ, मैं क्वालिटी टाइम की बात कर रही हूँ, विषय को पढ़ने की बात कर रही हूँ, तरीके से पढ़ने की बात कर रही हूँ, उस तरीके से पढ़ने की बात कर रही हूँ जिससे आप सिविल सर्विस में पूछे गए क्वेश्चन के आंसर दे सकें। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपके TIME TABLE यानी केवल पढ़ने के TIME TABLE बता रही हूँ। फ्रेंड्स, आप मान के चलिए कि आपको डेली किसी भी हालत में कम से कम पाँच घंटे पढ़ने चाहिए, और मैं समझती हूँ कि छः घंटा ठीक, इससे ज़्यादा पढ़ना ठीक नहीं है और ये थोड़ा अव्यवहारिक भी लगता है। देख, हमारे दिमाग की एक क्षमता होती है, दिमाग भी थकता है जैसे हमारा शरीर थकता है। हम पढ़ तो रहे हैं, आंखें खुली हैं, हम पेज पे पेज पलट रहे हैं, लेकिन वो बात हमारे दिमाग में बैठ नहीं रही है, अच्छी तरह से बस नहीं गई है, तो उस पढ़ने का ज़्यादा अर्थ निकल नहीं पाता। हाँ, हमें आत्मविश्वास ज़रूर हो जाता है कि आज हमने तो आठ घंटे पढ़े या सात घंटे पढ़े या दस घंटे पढ़ लिए, लेकिन मुझे व्यवहारिक स्तर पर लगता है कि अगर हम रेगुलर पाँच से छः घंटा पढ़ लेते हैं तो बहुत है। और सच पूछिए तो अगर हम ऐसी पढ़ाई साल भर कर लें तो हमें आठ घंटे से दस घंटे पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। मेरा मानना है कि जब रिमझिम रिमझिम बारिश होती है तो वो बारिश की जो बूंदें होती हैं वो ज़मीन के ज़्यादा नीचे तक पहुंचती हैं, और एक साथ जो झमाझम बारिश होती है हो तो रिमझिम रिमझिम बारिश से ज़्यादा क्वांटिटी होती है, लेकिन ये अंदर मिट्टी के नहीं पहुंच पाती। तो सिविल सर्विस जो रिक्वायरमेंट है कि वो जो बारिश का जो पानी है यानी कि पढ़ने का जो आपका ज्ञान है, जो समझ है, वो आपके अंदर घुल जाना चाहिए। तो पाँच से छः घंटा ठीक, और इतना आपकी मेंटेन करना होगा किसी भी हालत में। फ्रेंड्स, अब ये पाँच से छः घंटे किस तरह से डिवाइड करेंगे आप अपने तरीके से भी कर सकते हैं, क्योंकि सबका अपना अपना TIME TABLE, अपना रिक्वायरमेंट हो, सबके पास जो समय है वो अलग अलग है, जो आप अपने ढंग से करिए। मैं तो बस एक जनरल सा बता रही हूँ जो समानतया होनी चाहिए। आप में इसमें अपने को कैसे एडजस्ट करेंगे ये पूरी तरह से आपके ऊपर है। फ्रेंड्स, अब आइए हम थोड़ी सी बात समय पर करते हैं। देखिए, डेली आपको रेडियो न्यूज़ सुननी है, रात में हिंदी इंग्लिश दोनों, आप जिसमें कंफर्टेबल हो सुन सकते हैं। केवल पंद्रह मिनट आपको लगेगी। इसके बाद आपको न्यूज़पेपर पढ़ने हैं, दो अखबार, इकोनॉमिक्स की भी, तो दो अखबार पढ़ने में मैक्सिमम पैंतालीस मिनट लगेंगे। जब आप न्यूज़ सुन लिए रहेंगे तो आपके न्यूज़पेपर पढ़ने का TIME TABLE कम हो जाएगा, क्योंकि बहुत सी चीज़ें सेम ही रहती हैं। हाँ, शुरू में आपको न्यूज़पेपर पढ़ने में ज़्यादा टाइम लगेगा, लेकिन कुछ दिन बाद नॉर्मल हो जाएगा। तो 45 मिनट न्यूज़ में और 15 मिनट्स रेडियो, तो एक घंटा, और एक घंटा ऑनलाइन करंट अफेयर्स के लिए, तो टोटल आपका हो गया दो घंटा। फ्रेंड्स, अब जो आपका TIME TABLE बचा उसका इस्तेमाल आपको दो तीन भागों में डिवाइड करके करना चाहिए। जनरल स्टडी के लिए डेढ़ घंटा आप इसके लिए दे सकते हैं। फिर आपका एक ऑप्शनल सब्जेक्ट, वो आप पे डिपेंड करता है कि इसके लिए आपको कितना समय चाहिए, क्योंकि अगर आप इसे पहले पढ़े हैं तो आपको थोड़ा कम की ज़रूरी होगी, लेकिन अगर आपने नया ही विषय लिया है तो लगभग लगभग डेढ़ घंटा भी इसके लिए भी देने होंगे। फ्रेंड्स, इसके बाद आप तीस मिनट फ्रेंड्स इसके बाद आप तीस मिनट से एक घंटा और यदि पढ़ सके तो, और अगर कुछ कुछ पढ़ने को मिलती हैं, जानने को मिलती हैं, कुछ आपके मन कर रहा है सिविल सर्विस से रिलेटेड, तो उसके लिए आप समय निकाल सकते हैं। तो अब आप सारा समय जोड़ लें तो सारा समय पाँच से छः घंटा हो जाता है। इस तरह से साल भर आप पढ़ लेते हैं तो सिविल सर्विस की जो सिलेबस है वो अच्छे से कवर हो जाएगी। लेकिन आपको ये रेगुलर रखना होगा। ज़्यादातर स्टूडेंट को आप देखते होंगे कि जोश में आकर TIME TABLE बना लेते हैं और कुछ समय तक निभा भी लेते हैं। यह अच्छी बात है। बुरी बात यह है कि उसे लंबे समय तक नहीं निभा पाते हैं। इसलिए मैं एक बात और कहना चाहूँगी, आप जोश में आकर आठ से नौ घंटे का TIME TABLE मत बनाइए, लेकिन ऐसा नहीं करिए, क्योंकि आप कुछ समय तक तो कर लेंगे लेकिन बाद में थकने लगेंगे। सिविल सर्विस एग्जाम का प्रीलिम्स एक मैराथन दौड़ की तरह है, जिसमें आपको स्लो स्पीड से लंबी दौड़ कंप्लीट करनी है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन हिट कर दें।